इनका अतीत काला अध्याय है भारत के, तो ये ना बोले तो ज़्यादा बेहतर होगा। जिन लोगों ने जातीय हिंसा के दामन को थाम कर अपने पंद्रह वर्षों की सत्ता चलाई है, आज वो मणिपुर पर बोलेंगे क्या? अनुसूचित जाति से समाज से आने वाली वो महिला है और उनके साथ इस प्रकार का दुर्व्यवहार किया गया। और वो इतना, मैंने वीडियो देखा है, वो इतना दुखद है कि जिसको देखकर कोई भी सभ्य समाज का व्यक्ति आहत हो जाए। भारतीय जनता पार्टी इस पूरे विषय को संज्ञान में लेकर आंदोलन चलाएगी।
पिछले दिनों मणिपुर में दो महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार की घटना सामने आई है, लेकिन बिहार में भी बीते दिनों कल इसी तरह की एक घटना सामने आई है। बिहार के मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ भाजपा के प्रवक्ता संतोष पाठक हैं। सर, एक और जहां मणिपुर में महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार की घटना सामने निकल करके आती है और बिहार में भी उसी तरह की घटना सामने निकल करके आती है, महिलाओं को आ, मतलब वो शब्द हमारे पास नहीं है जो कि हम बोल पाए, तो इसको लेकर के सरकार क्या कर रही है? क्योंकि मणिपुर में तो लोग विपक्षी पार्टियां जो हैं वो तो सरकार पर, केंद्र सरकार पर बोल रही है कि असफल है, बिहार में भी इस तरह की घटनाएं सामने निकल करके आ रही है।
देखिए विपुल जी, समाज में निस्संदेह इन मामलों को लेकर कुछ कमियां हैं, लेकिन जिस प्रकार से राजद जैसे दल, कांग्रेस जैसे दल नरेंद्र मोदी जी पर आक्षेप लगा रहे हैं, वो लक्षण ठीक नहीं। मणिपुर में जो घटना है वो जातीय हिंसा के स्वरूप में शुरू हुई, हाईकोर्ट के निर्णय के बाद शुरू हुई। सरकार के किसी भी निर्णय से असंतोष नहीं था, हाईकोर्ट के निर्णय को लेकर असंतोष था, उसकी वजह से झगड़ा वहां शुरू हुआ। और जो महिलाओं के साथ जो घटना घटी वो निस्संदेह दुर्भाग्यपूर्ण है और देश को शर्मसार करने वाला है, जैसा प्रधानमंत्री जी ने कहा है। लेकिन जातीय हिंसा के दामन में अपनी राजनीति को चमकाने वाले लोग आज जब नरेंद्र मोदी जी पर आक्षेप लगा रहे हैं तो उनको भी अपने गिरबान में झांकने की आवश्यकता है। पंद्रह साल बिहार में जातीय हिंसा को भड़काकर किसने शासन किया है? और हजारों नरसंहार ना हम लोगों ने देखा है बिहार में, एक के बाद एक, एक के बाद एक, सालों तक जातीय नरसंहार बिहार में हुए। और उन पंद्रह वर्षों में कोई भी किसी भी दिन का आप अखबार के पन्नों को पलट कर देखिए, महिलाओं को डायन बताकर, महिलाओं को निर्वस्त्र करके, मैला पिला के बलात्कार की घटनाएं, जिस यहीं पर पटना में आईएएस अधिकारी की पत्नी के साथ किस प्रकार का हिंसक व्यवहार और दुर्व्यवहार और बलात्कार करके किसने छोड़ा था। ऐसे लोग आज अपने अखबार, अपने पार्टी दफ्तर के सामने अगर कोई पोस्टर लगा दें और अगर वो कहें कि हमारा वो कलंक मिट जाएगा तो कैसे मिटेगा?
आपको मणिपुर की घटनाओं में पिछले तीन महीने में पचपन सौ से ज़्यादा एफआईआर दर्ज हुए हैं। पचपन सौ से ज़्यादा एफआईआर दर्ज होने का मतलब यह है कि शासन प्रशासन पूरी तरीके से मुस्तैद था। और Bihar में कल जो begusarai में घटना घटी महिला के साथ और जिस प्रकार से उसके साथ किया गया, वो क्या किसी सभ्य समाज को शोभा देगा? कहाँ था यहाँ पर प्रशासन? एफआईआर दर्ज हुई अभी तक? कोई कार्रवाई हुई? कोई कार्रवाई नहीं हुई। जो घटना का आरोपी है वो खुलेआम घूम रहे हैं और जिन लोगों के संसर्ग में ये वो घटना सही थी गलत थी, वो समाज को आकलन करना है या सरकार को आकलन करना है। लेकिन पकड़ा किसको गया? जिसको इन लोगों ने पकड़ा वो एक प्रकार से दोषी है, इसमें कोई संदेह नहीं है। लेकिन जिस प्रकार की घटना उस महिला के साथ begusarai में हुआ है वो Bihar के समाज को कलंकित करने वाला है। और इसी प्रकार की एक घटना जोधपुर में भी घटी है, राजस्थान में, जहां कांग्रेस का शासन है और सभी लोग चुप्पी साधे हुए हैं, एक शब्द नहीं बोलते ये लोग। और कांग्रेस का ये जो दोगलापन है, जो, जो दोगला चरित्र है कांग्रेस का, वो तो हर बार सामने आ जाता है। आप यूपी प्रियंका गांधी पहुंच जाती हैं, लेकिन आप कभी कूद कर कभी राजस्थान नहीं गए। राजस्थान से प्रिमिटिव समाज कहीं पर है? जिस प्रकार के दुर्व्यवहार वहां पर महिलाओं के साथ होते हैं, वो तो दुनिया में दुनिया को कलंकित करने वाले।
अच्छा, आगे आगे जो है सरकार, क्योंकि ये सभी लोग देख रहे हैं कि मणिपुर में जो है लगभग दो महीने से ज़्यादा से जो है हिंसा जो है हो रही है। गृह मंत्री भी वहाँ गए और प्रधानमंत्री भी अब खुले रूप से खुले मंच पर जो है संसद सत्र के पहले बोल चुके हैं कि इस तरह की घटना जो है कहीं से जायज़ नहीं है और उस पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। अब लगता है कि जो है जब प्रधानमंत्री बोल दिए हैं तो हिंसा रुक जाएगी।
कार्रवाई तो की ही गई है, जितने आरोपी थे सभी को पकड़ लिया गया है। जो उस घटना में चार प्रमुख आरोपी थे, चारों को पकड़ा गया है। चारों को कानूनन दृष्टिकोण से जो भी सजा कानून की किताब में होगी वो सजा उनको मिलेगा। मोदी जी के नेतृत्व में हम क्यों बार बार सरकार में चुनकर आते हैं? आज से नहीं, गुजरात के दिनों से अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखिएगा तो गुड गवर्नेंस और सुशासन की वजह से जनता के मन में हम लोगों की स्थान का निर्मित होती है। सबको ये लगता है कि मोदी जी हैं तो शासन प्रशासन बेहतर रहेगा, और इसलिए हम इस बात के लिए अपने आप को भी दोषी मानते हैं कि मणिपुर में जिस प्रकार की घटना हुई उस पर जितनी कार्रवाई और जिस प्रकार से उसको जातीय हिंसा के स्वरूप में बदलकर वहाँ पर स्थानीय लोगों ने इसको किया, कभी-कभी जातीय हिंसा की वजह से चीज़ों को कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हजारों की संख्या में मैं आज उस महिला के, पीड़ित महिला के बयान को देख रहा था और उनके पति ने भी आज एक बयान दिया है। उन्होंने कहा कि मैंने भारत के आबरू को कारगिल के लड़ाई में लूटने से बचाया है, लेकिन मैं अपनी पत्नी के आबरू को नहीं बचा सका क्योंकि वहाँ पर हजारों की संख्या में भीड़ थी जिसको रोकना मुश्किल था।
Bihar में जो हो रही है निर्वस्त्र करने की जो महिलाओं की जो घटना हो रही है, क्या इस पर, इसको लेकर के कहीं विपक्ष जो है सरकार को घेरने का काम करेगी?
देखिए, ये लोग तो इनका पूरा चेहरा काला है, इनका अतीत काला अध्याय है भारत के लिए, तो ये ना बोले तो ज़्यादा बेहतर होगा। जिन लोगों ने जातीय हिंसा के दामन को थाम कर अपने पंद्रह वर्षों की सत्ता चलाई है, आज वो मणिपुर पर बोलेंगे क्या? इन्होंने पोस्टर लगाया है कि मोदी जी धृतराष्ट्र हो गए। पुत्र के मोह में अंधा व्यक्ति ही ना धृतराष्ट्र कहलाता है। पुत्री के मोह में न धृतराष्ट्र पूरे देश में और दुनिया में उनकी ख्याति हुई पुत्र मोह में। यहाँ का पुत्र मोह किस व्यक्ति को है? किस व्यक्ति को? लालू जी अपने शासन के पंद्रह वर्षों की एक उपलब्धि बता दें, और मैं एक ताल ठोक कर कहता हूं एक बात कि लोग जोड़ते हैं कि अठारह साल भाजपा की सरकार रही है Bihar में, आप गिन कर दिखाइए तो कहाँ रही अठारह साल? दो हज़ार पाँच से तेरह, पाँच उधर और आठ साल उधर, तेरह से सत्रह तक की जो सरकार थी वो राजद के साथ चलाए हैं nitish kumar पाँच साल। तेरह से तेरह में राजद ने बाहर से उनको समर्थन दिया था, हमसे अलग होने के बाद तेईस विधायक थे उनके, और उनके सहयोग से nitish kumar जी ने तेरह से पंद्रह का सफ़र पूरा किया, पंद्रह में साथ में चुनाव लड़ा, पंद्रह से सत्रह का सफ़र उन्होंने साथ में पूरा किया है। और अभी पिछले डेढ़ वर्षों की जो सरकार हो गई Bihar में, इनकी एक सिंगल उपलब्धि अगर ये बता दें जो जनता के सामने जाकर कहने के लायक हो तो मैं अपना नाम बदल दूंगा।
आप लोग बेगूसराय जाएंगे इस मुद्दे को लेकर के?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी इस बात को लेकर बहुत विक्षुब्ध है, इसलिए क्योंकि अनुसूचित जाति से समाज से आने वाली वो महिला है और उनके साथ इस प्रकार का दुर्व्यवहार किया गया, और वो इतना मैंने वीडियो देखा है, वो इतना दुखद है कि जिसको देखकर कोई भी सभ्य समाज का व्यक्ति आहत हो जाएगा। भारतीय जनता पार्टी इस पूरे विषय को संज्ञान में लेकर आंदोलन चलाएगी।
तो Bihar के जो बेगूसराय में जो घटना हुई है, महिलाओं को निर्वस्त्र करने की जो घटना सामने आ रही है, उसको लेकर के जो Bihar भाजपा है वो आंदोलन चलाएगी और सरकार को घेरने का काम करेगी। मणिपुर में भी पिछले दिनों इस तरह की घटनाएं थी, कार्रवाई हो चुकी है, चार लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। Bihar में भी और इसको लेकर के गिरफ्तारी को लेकर के पुलिस प्रशासन क्या कुछ कर रही है, ये आने वाले दिनों में ही सामने आएगा। इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें ek news24। कैमरामैन विष्णु के साथ मैं विपुल पटना।